जानवी को लोग अपनी मा की परच्छाई भी कहते हैं वे अपनी मा के बेहत करीब रही है हाल ही में जानवी को मुंबई एरपूर्ट परिकलगी अंदाज में देखा गया जिसमें वे श्री देवी के चांदनी के लुक में नजर आई हैं गौर तलब है कि अब जानवी कपूर करंड जोहर के बेना तले फिल्म धड़क से देब्यू किया था जिसमें दर्शकों ने जितना उन्हें पसंद किया उतना ही श्री देवी को मिस भी किया था दर्शकों के पहली पसंद बन चुकी जानवी रविवार की शाम को माया नगरी के डॉमेस्टिक एरपोर्ट पर नजर आई दरसल रविवार को जानवी कपोर मुंबई से उतरप्रदेश के लिए रवाना हुई जहां वो कुछे दिनों में राजकुमार राव और वरुर शर्मा स्टारल फिल्म के लिए काम शुरू करेंगी यह फिल्म दिनेश विजन बना रहे हैं बता दें कि दिनेश की यह फिल्म रूही आवजा की शूटिंग कुछ ही दिनों में शुरू हो जाएगी खबरों की मताविक इस फिल्म में जहांवी डबल रोल में नजर आने वाली है जिसमें एक का नाम होगा रूही तो दूसरी का नाम अफसाना होगा निर्माताओं के अनुसा जहानवी का यह अवतार देखने लायक होगा इसके अलावा जहानवी अभी गुंजन सक्सेना की बायोपिक पर काम कर रही है जिसके बाद एक करण जोहर की फिल्म तक्त में व्यस्त हो जाएंगी जहानवी के इस फिल्म में उनका अलग ही अंदाज नजर आने वाला है अब देखना ये होगा कि दर्शकों को जहानवी का डबल रोल कितना पसंद आता है सब्सक्राइब आर चैनल और प्रेस बेल आइकन फोर मोर अपडेट्स